Desi Agro में आपका स्वागत है। अगर आप अपने खेत की जानकारी चाहते हैं, अपने खसरा खतौनी के बारे में जानना चाहते हैं और आप तहसील नहीं जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखें। इसमें हमने ऑनलाइन khasra khatauni kaise nikal सकते हैं इसके ऊपर वीडियो बनाई है, जिसकी गवर्नमेंटेड वेबसाइट है यूपी bhulekh के नाम से। उस पर जाके आप अपने खेत की जानकारी ले सकते हैं, गाटा संख्या, khasra khatauni कितना एरिया है, किसी के नाम बेचा गया नहीं बेचा गया, ये सारी डिटेल्स उसमें मेंशनड होती हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि कैसे ये काम करता है पूरा प्रोसेस। तो सबसे पहले आप गूगल पे टाइप कर लें bhulekh, इसके बाद आप उसको सर्च कर लें। तो देख सकते हैं आप फर्स्ट ऑप्शन UP bhulekh dot G O V dot in, इस ऑप्शन को आप ओपन कर लें। जहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है जनपद चुने, तहसील चुने, ग्राम चुने, ग्राम का पहला अक्षर चुने। तो जहाँ से भी आप बिलोंग करते हैं वहाँ का एरिया आप ले सकते हैं। मैं रैंडमली कोई भी एरिया ले ले रहा हूँ। फिर आपका जैसे ही आप जनपद चुन लेते हैं उसके बाद आपका दूसरा ऑप्शन आता है तहसील चुने। तो तहसील भी आप कोई भी ले सकते हैं, मतलब अगर जहाँ से आप बिलोंग करते हैं आपको पता होगा तो उस हिसाब से आप तहसील चुन सकते हैं। तहसील चुनने के बाद आपका थर्ड ऑप्शन आएगा ग्राम चुने। तो अब जिस ग्राम से रिलेट करते हैं आप, यहाँ पे सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, उस ग्राम ग्राम को आप इस तरीके से स्लाइड करके भी सर्च कर सकते हैं और चाहें तो आप जो ग्राम का पहला अक्षर चुने वहाँ जो ऑप्शन लिखा है उस पर क्लिक करके भी चुन सकते हैं। तो जो भी आपका गांव है उस पर आप क्लिक करें। तो जैसे ही आप इस ऑप्शन को क्लिक करके आगे बढ़ते हैं तो फिर आपका नेक्स्ट पेज विंडो खुलता है। वहाँ पे आप देख सकते हैं खसरा गाटा संख्या द्वारा खोजें, ठीक है, और दूसरा खाता संख्या द्वारा खोजें, खातेदार के नाम के द्वारा खोजें या नामांतरण तिथि के द्वारा खोजें। तो भैया जो भी आपको पता है इसमें उसके हिसाब से आप खोल सकते हैं। मान लीजिए आपको ये सारे ऑप्शंस नहीं पता है, सिर्फ खातेदार का नाम पता है, तो आप खातेदार के नाम पे क्लिक करें और नीचे की तरफ आएँ। यहाँ देख सकते हैं एक विंडो में ही कीबोर्ड खुल गया है। यहाँ पे आप नाम टाइप करें, जिस भी खातेदार के नाम से आपको खोजना है उसका नाम यहाँ पे टाइप करें। नाम टाइप करने के बाद आप खोजे वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे उस नाम से जिस भी आदमी की ज़मीन होगी उसकी डिटेल्स नीचे आ जाएंगी, जितने भी लोग उस नाम से रिलेट करते होंगे। अब आप देख लीजिए कि आप और आपके सन ऑफ, मतलब आपका नाम और आपके पिता का नाम अगर मैच कर रहा है तो उस ऑप्शन पे आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे उदाहरण देखें, उदाहरण का एक ऑप्शन है, उदाहरण पे क्लिक करें। जब आप उदाहरण पे क्लिक करेंगे तो एक कैप्चा खुल के आएगा, एक नया विंडो, जहाँ पे आपको कैप्चा फिल करना है। तो आप सिंपल तरीके से कैप्चा को फिल कर दें।
इसके बाद आप कंटिन्यू कर दें। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं खाता विवरण अप्रमाणित प्रति। ये जो पेपर है ये ऑनलाइन अवेलेबल होगा आपको, तो ये अथराइज्ड नहीं होगा। अगर आप ये तहसील से निकलवाते हैं तो वहाँ पे इस पर मोहर लगेगी और साइन होगा तो वो अथराइज्ड हो जाएगा, लेकिन ये आप अपनी जानकारी के लिए इसको निकाल सकते हैं। तो जैसा ये पेपर खुल चुका है और सामने आप देख सकते हैं ग्राम का नाम, परगना, तहसील, जनपद, फसल, गाटा संख्या, खाता सॉरी खाता संख्या, ये सारी डिटेल्स यहाँ पे आ गई। अभी ज़मीन किसके नाम से है, कितनी ज़मीन है, टिप्पणी वाले ऑप्शन पे अगर आप आते हैं तो वहाँ नीचे आप देख सकते हैं कि कब कहाँ किसके पास थी, कहाँ बेची गई, कहाँ खरीदी गई, सारी डिटेल्स इसमें मेंशन्ड है। इस तरीके से आपको आपके ज़मीन की सारी जानकारी मिल जाए मिल जाएगी इस ऑप्शन पे जाके। यूपी bhulekh के नाम से ये एप्लीकेशन वेबसाइट है। तो अब यहाँ तक आपने इसको कर लिया। अब अगर आप चाहते हैं इस पूरे पेपर को अपने पास रखना और इसका स्क्रीनशॉट लेंगे तो पूरा पेपर नहीं आएगा, या आप उसको प्रिंट आउट करवाएंगे तो ज़्यादा क्लियर नहीं आएगा। तो इसका एक पीडीएफ बनाने का एक बहुत ही सिंपल तरीका है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप राइट क्लिक में जाएँ, जो थ्री डॉट्स हैं वहाँ पे राइट क्लिक करें, नीचे की तरफ स्लाइड करें, शेयर के ऑप्शन पे आएँ, वहाँ क्लिक करें और प्रिंट वाले ऑप्शन पे फिर से क्लिक करें। जैसे आप प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ये क्रोम के अंदर दिया हुआ ऑप्शन है, आपके सामने दोनों पेज आ गए। आप दोनों को दोनों पेज आपके सेलेक्टेड हैं और यहाँ पीडीएफ का एक ऑप्शन लिखा है, उस पर आप क्लिक करें और फिर ये सीधे आपके स्टोरेज में जाके सेव हो जाएगा। जिस भी नाम से आप चाहें, यहाँ पे प्लस आइकॉन पे क्लिक करके आप bhulekh लिख दें और क्रिएट करके bhulekh को क्लिक करके उसके अंदर इस फाइल को सेव कर दें। फ्यूचर रेफरेंस के लिए जब चाहें तब आप इसको वहाँ से निकाल सकते हैं और ईज़िली इसको प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं, जो बहुत ही क्लियर होगा। तो आशा करता हूँ समझ में आई होगी और आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें Desi Agro. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।